जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल डिफेंस हेल्पर में। दोस्तों हम आ चुके हैं एक नए वीडियो में। इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे कि इंडियन कोस्ट गार्ड का फॉर्म फिलअप करते समय आप लोगों को बहुत सारे कैंडिडेट को इनवैलिड क्रेडेंशियल्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा और वो लॉगिन नहीं कर पा रहे होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में कंप्लीट सोल्यूशन बताने वाले हैं कि जो भी कैंडिडेट आप लोगों को ये प्रॉब्लम कहाँ देखने को मिलती होगी कि यदि आप लोग सबसे पहले क्रिएट अकाउंट करते होंगे और उसके बाद क्रिएट अकाउंट के बाद आप लोगों का न्यू पासवर्ड भी आएगा, सिस्टम जनरेट पासवर्ड के बाद आप लोग जब रीसेट पासवर्ड करते हैं तो रीसेट पासवर्ड के बाद आप लोग फॉर्म फिलिंग वाले सेक्शन में एंटर नहीं कर पाते होंगे, तो यानी कि फिर बार बार रीसेट पासवर्ड का ऑप्शन आ रहा होगा। तो इस वीडियो में कंप्लीट सोल्यूशन बताने वाले हैं और बहुत सारे कैंडिडेट जिन्होंने फॉर्म फिल कर रखा है और वो एप्लीकेशन प्रिंट नहीं पाए हैं, यानी कि उनके भी पेमेंट के दौरान ही एरर आ गया और वो फिर से लॉगिन सेक्शन लॉग आउट हो गए थे और वो अपना अब फाइनल प्रिंट नहीं प्राप्त कर सके, फिर वो लॉगिन कर रहे हैं तो उनका इनवैलिड क्रेडेंशियल्स बता रहा है। तो दोस्तों कंप्लीट इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और प्लीज़ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Telegram Channel और Telegram group को ज्वाइन नहीं किया तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ भी जो भी अपडेट सबसे पहले होती है दे दी जाती है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, चलिए मैं आप लोगों को लॉगिन करके दिखा देता हूं कि आप लोगों को किस प्रकार से प्रॉब्लम फेस करने को मिल रहा होगा। चलिए दोस्तों मैं यहां पर लॉगिन करके आप लोगों को दिखा देता हूं। ये देखिए लॉगिन कर रहा हूं तो अभी लॉगिन नहीं हो रहा है, लेकिन अभी होगा, वो देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, लॉगिन होने के बाद यहाँ पर इनवैलिड क्रेडेंशियल्स का ऑप्शन आ रहा होगा। इस प्रॉब्लम को दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे होंगे। तो चलिए कंप्लीट इस वीडियो में सोल्यूशन बताने वाले हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक देखिए, आप लोगों को जो भी प्रॉब्लम आ रहा होगा सब सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए एक प्रॉब्लम आप लोगों को ये हो गया कि इनवैलिड क्रेडेंशियल्स का ऑप्शन आ रहा होगा। यदि आप लोग फॉर्म फिलअप करते वक्त लॉग आउट हो गए होंगे किसी कारणवश से, फिर आप लोग लॉगिन कर रहे होंगे तो फिर वही ऑप्शन इनवैलिड क्रेडेंशियल्स का आ रहा होगा, जबकि आप लोगों ने कुछ स्टेप्स फॉर्म के कंप्लीट कर लिए होंगे तो वहाँ पर फिर से वो लॉगिन नहीं हो पा रहा है। तो इसका सलूशन मैं आप लोगों को बता देता हूँ। दोस्तों इसका कारण एक ही है कि साइट का बिजी होना, सर्वर बहुत बिजी होने की वजह से ऐसा हो रहा है। तो दोस्तों मैंने मेल भी किया था, उसका रिप्लाई आया कि सर्वर पर ट्रैफिक ज़्यादा होने की वजह से ऐसा हो रहा है। तो चलिए इसका सलूशन क्या है। देखिए दोस्तों अभी ये इनवैलिड क्रेडेंशियल्स का ऑप्शन आ रहा है, तो आप लोगों को करना क्या है कि आप लोगों को जो ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल रहे हैं उसको नहीं डालना है। यहाँ पर आप लोग जिस वक्त फॉर्म फिल कर रहे होंगे उसके पाँच छः घंटे बाद, उससे छः सात घंटे बाद आप लोगों को क्या करना है कि पासवर्ड को आप लोगों को रीसेट करना है, यानी कि फॉरगॉट पासवर्ड पर आप लोगों को क्लिक करना है। तो फॉरगॉट पासवर्ड क्लिक करने के बाद ईमेल आईडी डालेंगे, जो भी पास, फिर एक नया पासवर्ड सिस्टम द्वारा आपके ईमेल पर आएगा। उस पासवर्ड को आप लोगों को जब फिल करेंगे तो वो फिर से रीसेट पासवर्ड का ऑप्शन आएगा। जैसे मैंने यहाँ पर, चलिए मैं कर देता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड करता हूँ। फॉरगेट पासवर्ड सबमिट करने के बाद आप वाला सेक्शन सबमिट करने के बाद आप लोगों को ईमेल पर एक पासवर्ड आएगा सिस्टम जनरेटेड। तो चलिए मैं उस पासवर्ड के डाल के यहाँ पर आप लोगों को दिखा दे। ये देखिए दोस्तों, उस पासवर्ड को यहाँ पर मैं चलिए उस पासवर्ड और ईमेल आईडी को यहाँ पर फिल करने के बाद, लॉगिन करने के बाद आप लोगों को सामने ये रीसेट पासवर्ड वाला ऑप्शन आएगा। तो ये रीसेट पासवर्ड वाले पे आप लोगों को क्या करना है कि आप लोगों को पासवर्ड बदलना नहीं है, जो आप लोग पहले पासवर्ड डाले थे वही आप लोगों को यहाँ पर फिल करना है। तो वही पासवर्ड आप लोगों को फिल करना है जो पुराना डाले थे। तो आप लोगों का जो लॉगिन करने के बाद जो पुराना पासवर्ड डाले थे उसको लॉगिन करने के बाद आप लोग अपने अकाउंट में पहुँच जाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर करके दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए दोस्तों, मैं अपने लॉगिन वाले सेक्शन पे पहुंच गया हूं और यहां पर दोस्तों मैंने अपना पेमेंट कर दिया था, बट उसका प्रिंट नहीं निकाल पाया था, तो फिर लॉगिन करने लगा तो इनवैलिड बता रहा था, बट अब क्लियर हो गया, यानी कि पासवर्ड भी आप लोगों को वही सेम वाला डालना है, रिसेट वाले पासवर्ड। तो आप लोगों को ये Invalid Credentials का ऑप्शन ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों इसका केवल एक ही प्रॉब्लम है कि सर्वर बिजी की वजह से। आप लोग यदि रात में ट्राई करेंगे तो आप लोगों को बहुत ही आसानी से हो जाएगा। आप लोग यदि रात में फॉर्म फिल करते हैं तो आप लोगों को जो रिसेट पासवर्ड के बाद बार बार रीसेट पासवर्ड रीसेट पासवर्ड मांगता है, आप लोग वो सक्सेस भी होता है फिर भी रीसेट पासवर्ड मांगता है, आप लोग लॉगिन वाले सेक्शन में इंटर नहीं कर पाते तो वो नाइट में यदि फिल करेंगे फॉर्म को तो वो प्रॉब्लम आप लोगों को सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों ये इसका बहुत ही सलूशन है कि आप लोग यदि पाँच छः घंटे बाद वही पासवर्ड ईमेल डाल के करते हैं तो भी नहीं होगा, आप लोगों को एक बार फॉरगॉट पासवर्ड करना ही होगा। फिर आप लोग फॉरगॉट पासवर्ड के बाद जो नया पासवर्ड होगा उसको रीसेट कराइए, जो पहले आप लोगों ने डाला था उसी को यहाँ पर डालना है। तो फिर उसके बाद लॉगिन कर लेंगे तो वहाँ पर हो जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने फाइनल और कुछ लोगों को पेमेंट के प्रॉब्लम आ रहा होगा। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि आप लोग यूपीआई से पेमेंट नहीं कीजिएगा, नहीं तो आप लोगों का पेमेंट फंस जाएगा। आप लोग डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या तो नेट बैंकिंग से पेमेंट करिएगा तो आप लोगों का बहुत ही सक्सेसफुल पेमेंट हो जाएगा। तो इसका कंप्लीट यही सोल्यूशन है। तो चलिए दोस्तों, हमने आप लोगों को सारी जानकारी इस वीडियो में बता दी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आप लोगों के लिए ऐसे ही ज़रूरी वीडियो लाते रहते हैं, जो भी आप लोगों के लिए जानना जरूरी होता है और जो भी वैकेंसी न्यू रिलेटेड वैकेंसी आती है वो सारी जानकारी अपने चैनल पर लाते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।